किसान उसकी बात सुनेगा और उनको पकड़े जाने का डर भी है। जब गधे ने उसकी बात नहीं मानी, तब वो वहाँ से चला गया। गधे ने आ भरी और गाना शुरू कर दिया। थोड़ी ही दूर पर किसान और उसके परिवार ने एक गधे की रेंगने की आवाज़ सुनी और वो लाठी लेकर गधे की ओर दौड़े। गधे को पीटकर जल्दी ही बगीचे से बाहर खदेड़ दिया गया और गधा बेचारा रोता हुआ वापस चला गया और गीदड़ के पास जाकर सारी घटना का वर्णन किया। उसकी बात सुनकर गीदड़ ने कहा, तुम्हें तब तक इंतज़ार करना चाहिए था जब तक हम गाने के लिए बगीचे से बाहर नहीं आ गए हो। लेकिन तुमने मेरी बात बिल्कुल भी नहीं सुनी, जिससे आगे चलकर तुम्हें मार भी खानी पड़ी। चलो, तुम्हें आराम करने की ज़रूरत है, तुम आराम कर लो। आगे से ऐसी गलती कभी मत करना। ऐसा कहने के बाद गिदड़ वहाँ से चला गया। मोरल ऑफ़ द story किसी भी चीज़ करने का एक उचित समय और स्थान होता है। आपको चीज़ों को करने के लिए हमेशा समय और स्थान का ध्यान रखना चाहिए।